आज हम पढ़ेंगे p-n संधि के अग्र और पश्च अभिनति के परिपथ। फर्स्टली हम देखते हैं p-n संधि की अग्र अभिनति। p-n संधि के अग्र अभिनति में हम p-n संधि के P सिरे को बैटरी के पॉजिटिव सिरे से और p-n संधि के N सिरे को बैटरी के नेगेटिव सिरे से जोड़ते हैं। ठीक है, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव। ठीक है, अग्र अभिनति में क्या होता है, p-n संधि का P सिरा जो होता है वो बैटरी के पॉजिटिव सिरे मतलब प्लस सिरे से जुड़ता है और जो N सिरा होता है वो जुड़ता है अपना नेगेटिव सिरे से। ठीक है, अब हम जानते हैं P के अंदर होते हैं हमारे होल्स, ठीक है, और नेगेटिव मतलब N के अंदर होते हैं हमारे इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, जैसे ही हम इसमें एक वोल्टेज अप्लाई करते हैं, ठीक है, तो इसमें एक विद्युत क्षेत्र अप्लाई होता है। ठीक है, जैसे हमने इसमें एक वोल्टेज अप्लाई किया तो इसमें एक विद्युत क्षेत्र अप्लाई होगा। अब इसकी वजह से P के जो होल होते हैं, ठीक है, ये इस इलेक्ट्रॉन से अट्रैक्ट होते हैं और ये इधर जाने लगते हैं। ठीक है, और N के जो इलेक्ट्रॉन्स है वो इस पॉजिटिव होल से अट्रैक्ट होके होल की तरफ जाने लगते हैं। ठीक है, अब ये इलेक्ट्रॉन इधर आएंगे, ये होल इधर आएंगे, कहीं ना कहीं ये क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन और होल का एक युग्म बन जाएगा। ठीक है, दोनों बंध जाएंगे, होल के साथ एक इलेक्ट्रॉन बंध जाएगा और कुछ होल इधर आ जाएंगे और कुछ इलेक्ट्रॉन्स इधर आ जाएंगे। ठीक है, अब ये होल और इलेक्ट्रॉन का युग्म यहाँ भी पहुँचेगा। ठीक है, यहाँ आने के बाद ये इलेक्ट्रॉन क्या है, नेगेटिव है, तो ये इस पॉजिटिव से अट्रैक्ट होगा। ठीक है, तो ये यहाँ से निकलने की कोशिश करेगा, तो यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा और ये इलेक्ट्रॉन इसमें फ्लो करेगा। ठीक है, और ये होल वापस यहाँ फ्री हो जाएगा। ऐसे ही इधर भी होगा, तो यहाँ पे जब इलेक्ट्रॉन फ्लो होगा मतलब हमें धारा मिलेगी। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो होगा P से N की तरफ। ओके, p-n संधि की जो अग्र अभिनति होती है इसमें क्या होता है, अवक्षयी परत की जो चौड़ाई है वो कम हो जाती है। ठीक है, क्योंकि ये इलेक्-, ये इलेक्ट्रॉन्स संधि के इधर आते हैं और ये होल संधि के एन साइड जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, संधि पे हमें कुछ करंट मिलता है। ठीक है, संधि पे हमें क्या मिलता है, कुछ करंट मतलब कुछ धारा मिलती है। तो इस वजह से अवक्षयी परत की चौड़ाई जो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और हम अग्र अभिनति का एक सिंबॉलिक डायग्राम देख सकते हैं। इसको कैसे बनाएंगे हम, ये होता है P, ये होता है N, ठीक है। और हमने क्या सोचा, आ, P जो होता है वो बैटरी के पॉजिटिव सिरे से जुड़ेगा, N जो होता है वो बैटरी के नेगेटिव सिरे से जुड़ेगा। ये हमारा बनता है PN संधि का अग्र अभिनति में सिंबॉलिक डायग्राम। अब हम पढ़ते हैं PN संधि में उत्क्रम या पश्च अभिनति। इसके अंदर हम क्या करते हैं, ये हमारा P साइड है और ये हमारा N साइड है, ठीक है। इसके अंदर क्या होते हैं, होल्स होते हैं। इसके अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। अब इसमें हम एक लगाएंगे वोल्टेज। हम्म, अब पश्च अभिनति में क्या होता है, PN संधि का जो P सिरा होता है वो बैटरी के नेगेटिव सिरे से जुड़ता है, ठीक है, और N सिरा जो होता है वो बैटरी के पॉजिटिव सिरे से जुड़ता है, ठीक है। हमने अग्र अभिनति में क्या देखा, P सिरा पॉजिटिव से जुड़ता है और N सिरा नेगेटिव से जुड़ता है। लेकिन पश्च अभिनति में क्या होता है, जो P सिरा होता है वो बैटरी के ऋणात्मक सिरे से जुड़ता है और जो N सिरा है वो बैटरी के धनात्मक सिरे से जुड़ता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, इसमें होल है। अब इसमें जैसे ही हमने वोल्टेज लगाया तो यहाँ पे एक विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा यहाँ पे भी, ठीक है। लेकिन अब यहाँ से ये जो P साइड के होल है, है ना, ये ये पॉजिटिव होते हैं और ये नेगेटिव है, तो इधर तो जाएंगे नहीं, संधि से क्या होंगे, दूर जाएंगे ये, क्योंकि ये होल है तो ये इधर आने की कोशिश करेंगे क्योंकि ये नेगेटिव है, और ये इलेक्ट्रॉन से ये भी इधर आने की कोशिश करेंगे क्योंकि ये पॉजिटिव है। तो संधि पे हमें कोई भी संयुग्म नहीं मिलेगा, मतलब कोई भी धारा नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इस पश्च अभिनति के अंदर हमें धारा नहीं मिलती है, ठीक है। और ये अवक्षयी परत की जो मोटाई है वो भी बढ़ जाती है, क्योंकि यहाँ पे जो अपने आ, हाँ यहाँ पे जो न्यूट्रल आयन है वो बढ़ जाते हैं, क्योंकि यहाँ की अवक्षयी परत की जो मोटाई है वो बढ़ जाती है। लेकिन हम जानते हैं पी क्षेत्र में कुछ तो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और एन क्षेत्र में कुछ होल होते हैं, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन और होल आपस में मिलते हैं और इस कारण हमें बहुत कम धारा प्राप्त होती है। आया समझ में? पश्च अभिनति में हमें कुछ इलेक्ट्रॉन और कुछ होल की वजह से एक धारा प्राप्त होती है, जिसकी जो डायरेक्शन होती है वो एन से पी के साइड होती है, ठीक है, जिसे हम लीकेज करंट भी कहते हैं, ठीक है। और इसका सिंबॉलिक डायग्राम होता है, ये हमारा P है, ये हमारा N है। अब हमने देखा पश्च अभिनति है तो जो P है वो नेगेटिव से जुड़ेगा और जो N है वो पॉजिटिव से जुड़ेगा, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं p-n संधि डायोड का दिष्टकारी के रूप में उपयोग, ठीक है। अब हम समझेंगे दिष्टकारी क्या होता है, ठीक है। प्रत्यावर्ती विभव को दिष्ट विभव में बदलने की जो क्रिया होती है उसको दिष्टीकरण कहते हैं। क्या कहते हैं? दिष्टीकरण। क्या बोला मैंने? प्रत्यावर्ती विभव को दिष्ट विभव में बदलने की जो क्रिया होती है उसको दिष्टकरण कहते हैं। और वह उपकरण जो प्रत्यावर्ती विभव को दिष्ट विभव में बदलता है उसको बोलते हैं दिष्टकारी, ठीक है। फिजिक्स में हम p-n संधि डायोड के दिष्टकारी पढ़ेंगे, जिसमें दो टाइप के होते हैं। दिष्टकारी क्या होते हैं? दो टाइप के होते हैं। एक होता है अर्ध तरंग दिष्टकारी, एक होता है पूर्ण तरंग दिष्टकारी, ठीक है। अर्ध तरंग दिष्टकारी और पूर्ण तरंग दिष्टकारी क्या होता है, इनको हम डिटेल में समझेंगे, लेकिन अभी शॉर्ट में समझते हैं। अर्ध तरंग दिष्टकारी में क्या होता है, प्रत्यावर्ती विभव की आधी ही धारा दिष्ट विभव में बदलती है, ठीक है। और पूर्ण तरंग दिष्टकारी में क्या होता है, प्रत्यावर्ती विभव को हम पूर्ण रूप से दिष्ट विभव में बदल देते हैं, ठीक है। अर्ध तरंग दिष्टकारी के अंदर हम एक ट्रांसफार्मर लेते हैं। ये ट्रांसफार्मर की कुंडली है, जिसको हम एक ऐसी विभव से कनेक्ट करते हैं और इस कुंडली को p-n संधि के P सिरे से कनेक्ट करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक प्रतिरोध लेते हैं जिसको बोलते हैं लोड प्रतिरोध, ठीक है। और यहाँ पे हम प्रत्यावर्ती विभव इनपुट देते हैं। इनपुट में क्या देते हैं हम? प्रत्यावर्ती विभव। और हमें आउटपुट में मिलता है लोड पे।
अर्ध तरंग दिष्टकारी में हम निवेशी प्रत्यावर्ती विभव को ट्रांसफार्मर की L1 कुंडली से जोड़ते हैं, ठीक है, और PN संधि के P सिरे को L2 कुंडली से जोड़ते हैं, ठीक है। और हम एक लोड प्रतिरोध लेते हैं जिसमें हमें धारा मिलती है, ठीक है। इस लोड प्रतिरोध का नाम होता है MN, ठीक है। और यहाँ पे हम वोल्टेज अप्लाई करते हैं, मतलब वोल्टेज मिलता है जिसे हम निर्गत विभव कहते हैं, ठीक है। अब अर्ध तरंग दिष्टकारी में हम समझ चुके हैं कि प्रत्यावर्ती विभव का आधा ही विभव हमें आ, मतलब आधे चक्र में ही हमें धारा मिलती है, ठीक है, जैसे ग्राफ में हम समझते हैं। जब प्रत्यावर्ती विभव का आधा चक्र जाता है तब PN संधि का P सिरा पॉजिटिव रहता है और N सिरा नेगेटिव विभव पर रहता है। तो हम जानते हैं जब P को पॉजिटिव से जोड़ते हैं और N को नेगेटिव से जोड़ते हैं तो अग्र अभिनति होती है, और अग्र अभिनति में हमें करंट मिलता है, मतलब हमें निर्गत के अंदर विभव मिलेगा, ठीक है। देन अब इसका नेगेटिव पार्ट जाएगा इनपुट के अंदर। इस टाइम ये पॉजिटिव सिरा नेगेटिव से जुड़ेगा और ये नेगेटिव सिरा पॉजिटिव से जुड़ेगा, तो यहाँ हमें करंट नहीं मिलेगा क्योंकि ये पश्च अभिनति होगी। मतलब हम जब नेगेटिव करंट पास करते हैं तो ये पश्च अभिनति का कार्य करता है, तो हमें यहाँ करंट नहीं मिलता है। लेकिन जब हम P को पॉजिटिव से जोड़ते हैं, N को नेगेटिव से जोड़ते हैं तो हमें करंट मिलता है, ठीक है। तब AC करंट के दोनों पार्ट गए, ठीक है, जीरो से पाई और पाई से टू पाई तक। अब टू पाई से जब थ्री पाई, ये पॉजिटिव से रह जाएगा, तो वापस से ये P पॉजिटिव का वर्क करेगा और N जो है वो नेगेटिव का वर्क करेगा, तो हमें लोड निर्गत पे विभव भी मिलेगा और लोड प्रतिरोध पे धारा भी मिलेगी, मतलब हमें वापस से यहाँ पे करंट मिलेगा, ठीक है। अगेन ये प्रोसेस चलती रहेगी, जब नेगेटिव रहेगा तो करंट नहीं मिलेगा और जब पॉजिटिव रहेगा तो हमें करंट मिलेगा, ठीक है। इस प्रकार हम अर्ध तरंग दिष्टकारी का मतलब हमने क्या किया, इस प्रत्यावर्ती विभव की आधी तरंग को दिष्टकारी में बदल दिए। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि अर्ध तरंग में हमें आधी तरंग के अंदर ही प्रत्यावर्ती विभव की निर्गत विभव मिलता है और आधी तरंग में नहीं मिलता है, ठीक।